हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे से होंगे। Welcome to my channel. और आज जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो हर घर की ज़रूरत है, तो बहुत छोटी सी चीज़ पर हर घर में वो ज़रूरतमंद है और इसकी ज़्यादातर ज़रूरत घर के लेडीज़ मेंबर को होती है। वीडियो मैं शेयर करने वाली हूँ वो है dish drainer रैंक, यानी कि बर्तन सुखाने की रैंक, और जिसको हम डलिया भी कहते हैं। इसी तरह मुझे भी अपने किचन के लिए इसकी ज़रूरत थी। एक्चुअली रैंक तो हमारे पास बहुत से हैं, स्टील के हैं और बड़े साइज़ में है। मुझे एक मीडियम साइज़ में चाहिए था, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए था, उसको मैं सिंक के बगल में रखने के लिए चाहिए था। और क्योंकि आप अक्सर देखते हैं कि हम जब सिंक में बर्तन धुलते हैं तो उसको फटाफट उसके साथ में जो स्लैब है वहाँ पे रख देते हैं और वो एरिया थोड़ा गीला हो जाता है, हमेशा गीला रहता है। मुझे एक ऐसा dish drainer चाहिए था जो जिसका पानी वो एक साथ वो सिंक में जाए और वो एरिया थोड़ा ड्राई रहे। बड़े बड़े बर्तनों के लिए तो मेरे पास रैंक है, जो वॉल रैंक है और, और भी रैंक है बड़े बर्तन पर, मुझे छोटे छोटे बर्तनों के लिए चाहिए था, जैसे स्मॉल बाउल्स हो गए, छोटे कप वगैरह हो गए, जो हमें बार बार चाय बनानी पड़ती है तो बार बार धो के हमें हम तुरंत स्लैब पे रख देते हैं, तो उसके लिए मुझे स्मॉल चाहिए था, थोड़ा मीडियम साइज़ में चाहिए था dish drainer. तो वो मैंने Flipkart से ऑर्डर किया है। मैंने इसे बहुत सर्च किया और मैंने इसके रिव्यू भी पढ़े, रिव्यू काफ़ी अच्छे अच्छे रिव्यू पढ़े। तो ये मैंने इस तरह की, और ये प्लास्टिक का है, तो मैंने जो ऑर्डर किया है वो पिंक कलर का ऑर्डर किया है, जैसे कि आप पिक में देख सकते हैं। तो अभी मैंने इसको अनबॉक्सिंग अभी नहीं हुई है, तो फ्रेंड चलिए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये dish drainer कैसा है और इसका साइज़ और इसका प्राइस सब वीडियो में आपके साथ शेयर करते हैं। इसको ओपन करने से पहले फ्रेंड्स, जिसने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और कमेंट करिए।
तो फ्रेंड्स ये इस तरह के बॉक्स में है, तो हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसका ज़्यादा वेट नहीं है, हल्का सा है। और फ्रेंड्स ये रहा वो dish drainer.
लेकिन फ्रेंड, मैंने जो कलर मंगवाया था ये वो कलर नहीं है। मैंने डार्क पिंक मंगवाया था जो थोड़ा पर्पल सा शेड दे रहा था, पर ये तो बहुत ही लाइट कलर में है, आप देख सकते हैं। तो कलर के मामले में तो जो मैंने कलर मंगवाया था वो कलर नहीं है। और ये है इसकी ट्रे, और और ये अंदर एक दिया हुआ चम्मच स्टैंड यानी कि स्पून स्टैंड, और इसमें भी आप देख सकते हैं ये होल्स दिए गए हैं जिससे जो पानी है अच्छे से ड्रेन हो जाएगा। और ये भी अच्छा है और इसको हम इस तरह अंदर से भी लगा सकते हैं और दोनों तरफ से। और ये है Basket इस तरह से। ये बहुत स्मॉल साइज़ भी नहीं है, बहुत लार्ज भी नहीं है, मीडियम साइज़ है ये। और मुझे यही साइज़ का चाहिए था तो, और ये बहुत मजबूत भी है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। और ये दी हुई है प्लेट्स रखने के लिए कि आपकी प्लेट्स इसमें इधर उधर गिरेंगी नहीं, आराम से इसमें फिट हो जाएंगी। और ये ट्रे नीचे रखे, इसको इस तरह से हम ऊपर रखेंगे और ये देखिए काफ़ी अच्छे से फिट हो, हो जाता है ये। और यहाँ से इसका पानी जो भी है पूरा ड्रेन हो जाएगा। पानी जो भी हम इसमें धो धो के बर्तन रखेंगे वो सारा पानी इसमें से ड्रेन हो जाएगा। और इसको आप बाहर से भी लगा सकते हैं, पर इसको मैं अंदर से लगाऊंगी ताकि सारा पानी इसके साथ ही ड्रेन हो जाए। तो चलिए मैं इसको किचन में लगा के दिखा रही हूँ। और ये देखिए ये सिंक के बगल में इस तरह से लगाएंगे। और ये देखिए मैंने इसमें कुछ बर्तन रखे हैं, कुछ प्लेट्स रखी हैं। इसमें बड़ी प्लेट्स नहीं आएंगी, पर इस तरह से हम डिश प्लेट्स वगैरह रख सकते हैं, जैसे मैंने रखी है। और अभी भी स्पेस है इसमें। और इसमें ये स्पून और ये देखिए छोटी कोलियाँ, गिलास, छोटे बर्तन हम इसमें धो के इस तरह से रख सकते हैं। और अभी भी और स्पेस है इसमें, और प्लेटें भी आराम से आ जाएंगी। तो बाकी देखा जाए तो मुझे जैसा चाहिए था वैसा ही है बिल्कुल। और मैं इस प्रोडक्ट से बहुत हैप्पी, बस कलर जो मंगाया था बस वो नहीं है। और ये देखिए यहाँ से सारा पानी आपका ड्रेन हो जाएगा इस तरह से। यहाँ से आप, आप थोड़ा और आगे लगा सकते हैं। और ये देखिए यहाँ नीचे से भी स्टैंड दिया गया है, चारों तरफ से हुक दिए गए हैं ताकि नीचे से आप आराम से सफाई कर सकते हैं। तो ये रही मेरी छोटी सी वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी। अगर आप बाय करना चाहते हो तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से जाके चेक कर लीजिए। बहुत ही रिजनेबल प्राइस में मुझे मिला है और ये किचन की शोभा भी बढ़ाएगा और किचन में काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रहा है। तो फ्रेंड्स ये रहा मेरा छोटा सा रिव्यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।